तो कैसे गाइस, जैसे कि आप जानते हैं Kwan Talent Management जो कंपनी है वो एक्चुअल में टैलेंट मैनेज करने के काम के सिवा ये भी बहुत करती है कि कैसे बॉलीवुड में ड्रग सप्लाई करती है। ये चीज जैसे कि रिया चक्रवर्ती के केस में आपको समझ में आया था, जया साहा, श्रुति मोदी जो थे किस तरीके से प्रोवाइड कर रहे थे ड्रग्स। तो ये बहुत अच्छे से इस चीज को क्लियर कर रहा था कि क्वैन मैनेजमेंट एक तरह से क्या काम कर रही है। ये हनी ट्रैप का काम कर रही थी, जैसे कि आपको पता है कि किस तरीके से सुशांत सिंह राजपूत के अकाउंट से पैसा आके जाता है रिया चक्रवर्ती के अकाउंट में। ये पूरा एक इन्होंने बहुत ही अच्छा लेन देन शुरू कर रखा है। और अब ये एक नया चीज आ रही है सामने कि ये कैसे ड्रग कनेक्शन में भी है। तो आपको बिल्कुल पता है कि जो उनकी मैनेजर थी, है ना, ये ड्रग सप्लाई कर रही थी। और अब जो दीपिका पादुकोण की मैनेजर है करिश्मा, वो बिल्कुल Kwan Talent Management की, और वो भी ड्रग सप्लाई कर रही थी दीपिका पादुकोण को। तो बिल्कुल ये रडार पे आ चुकी है NCB के, और इनके जो सीईओ है dhruv, उनको आज बुलाया गया है और वो बिल्कुल NCB के ऑफिस में और उनसे पूछताछ चल रही है। देखो यार, ये जो बहुत गंदगी है ना बॉलीवुड में, इसकी सफाई होना बहुत जरूरी है, नहीं तो क्या होगा कि ये धीरे-धीरे आपके, मेरे, हम सबके घरों तक पहुंच जाएगा, स्कूलों तक पहुंच जाएगा, कॉलेजेस तक पहुंच जाएगा। ये जो ड्रग की सप्लाई है ना, ये बहुत गलत है और ये तेजी से बढ़ेगी। अभी तो समय है कि इसको रोका जा सकता है, बाद में ऐसा होगा जब ये गली चौराहे हर जगह पहुंच जाएगा तो इसको रोकना मुश्किल हो जाएगा। मतलब क्या होता है दोस्तों, विदेश से पहुंचता है भारत में और बॉलीवुड के थ्रू ये पूरे इंडिया में फैलाया जाता है। अभी ये धीरे-धीरे फैलने लगा है और इसको रोकना बहुत जरूरी है। अगर NCB आज इसे रोक देती है तो आने वाले समय में जो भारत का भविष्य है वो धूमिल नहीं होगा, वो ब्राइट ही रहेगा। जो यूथ है वो ब्राइट ही रहेगा और आगे देश का नाम गौरवान्वित करेगा, ना कि ऐसे बॉलीवुड के लोगों को फॉलो करके नाम बर्बाद करेगा। दोस्तों अब देखना रहता है कि आखिर dhruv से जो NCB पूछताछ करेगी उसमें क्या जानकारियां निकल के आती है। और देखो ये अपने आप में बहुत सवाल है और NCB का भी ये पूरा टारगेट है कि आखिर क्वैन मैनेजमेंट कंपनी यहां पे ऐसा क्या बैक पीछे रह के कुछ गलत काम कर रही है, क्योंकि ऑब्वियस सी बात है इनके जो मैनेजर हैं वो ड्रग का सप्लाई कर रहे हैं, यानी कि ये एक तरह से पैडलर भी है, ड्रग पैडलर भी है और ड्रग जो कि पूरे डीलर्स हैं उनके साथ संपर्क रखते हैं, तभी ये उपलब्ध कराते हैं सेलिब्रिटीज को। तो बिल्कुल यार इनको पकड़ में आना चाहिए और ये सारा जो गिरोह चल रहा है ये बंद होना चाहिए। इस वीडियो में दोस्तों इतना ही है। आप मेरे को फेसबुक, ट्विटर, इंस्टा पे फॉलो कर सकते हैं। ओ एस के डी मेरा यूजर नेम है। जय हिंद।